विल्कम टू जोस्ट किचें। आधि एक पताफट बेक पस्ट रेसिपटी आलु की पूरी। बने बानाने के लिए यह लेटिधा के जछे नायो बया है, कज्समाया लोस्त धुब्रत कने पासंत मुछला है। और ये अलू लिए हैं ये दो मीडियम साइज के आलू है आप मान के चलिए दो काप आटे में आपके जाएंगे थाइसो ग्राम के करीब आलू और यह मैंने कट्टू कस कर लिए हैं इससे क्या होता है इसमें जो भी थोड़े बहुत भी आलू पूरे खड़े खड़े आजात हारी धनिया कटी हुई हींग है थोड़ी सी दो चुटकी हींग है और नमक है चलिए बनाना शिवू करते हैं तो पहले आटे में मैं डालूंगी यह आलू यह जाएंगे आटे में आलू डाले यह मैंने इसके बाद इसमें सारे मिसाले जाएंगे दादे थे कीम है इसमें पेटी दनिया आप इसमें मेति का भी यूज कर सकते हैं अबके पास मेति र सब्रों पसंद करते हैं तो मैसमें से दनिया कट के डाले है और बस आप इसे आभ लोग मॉडलेंगे अब इसमें थोड़ा सा मैने ओयल डाल लिया है वन टीजपून के करी और बस अब इसे हम देरे देरे माल लिया है यह देखिए आटा बनके रड़ी है इसको पूरी का है वैसे क्योंकि इसमें आलू का मौईश्चर प्राइगा तो इसे कसा कसा गुतना अब थोड़ा से इसमें और लिया रख़ूंगे ज्यादा रेस्ट नहीं कराना इस आटे को नहीं तो यह और मुलाया हो जाएगा फे अब भुत पतला नहीं करना इनको दिखिए इतनी मुटाई रखनी है इसके इस तरह का से मैं सारी बेल लूँगे जो मैंने लोगी बनाई है यह मीडियम प्लेम पे आपको बनानी है, प्लेम को हाई नहीं करना है नहीं तो आपकी पूरियां अंदर से पकेंगी नहीं क्योंकि इसमें आलू भी है, तो फ्लो टू मीडियम प्लेम में ही इसे पकाना है, कितनी सुंदर लग रही है, खाने में भी इतनी ही टेस्टी होती है नाश्टे में खाएं, आप इसे सबजी के साथ खाएं, या केवल अचार के साथ खाएं, बखाती बढ़ियां लगती है, बच्चे बहुती माम से बहुती एंज्वाइ करके खाते हैं, देखें, बन देगे, बिल्कुल स्लो टू मीडियम फ्लेम में आपको बनाना है, स्लो फ् अचार के लिए, बनाना है ने लोग फ्लेम पर डाली है, फिर से दिखा देते हम आपको इक बार, दिरी देरी, आइट से दबारी हूं, तो यह फोल गई है, इससे मैं पलट दूँँगी, फ्लेम मेडियम कर लिया, इत्देखें, यह देखें, पक गई है यह, यह देखें, बन के रेडी हैं आलू की पूरी बहुत ही टेस्टी अचार के साथ मैंने बच्चों को खिला दी हूँ ब्रेकफास्ट में बहुत ही बढ़िया लगती हैं आप भी ड्राइ कीजिए और मुझे बताईए यह कैसी बनी